जब से लोकसभा चुनावों की टिकट लिस्ट सामने आ रही है, उसी के साथ साथ चौंकाने वाले नाम भी सामने आ रहे हैं। कौन हारेगा, कौन जीतेगा, कौन समीकरण बनाएगा और बिगाड़ेगा, इसका कुछ कहा नहीं जा सकता। लेकिन पाली की सीट से संगीता बेनीवाल का नाम वाकई में चौंकाने वाला है और किस तरह से संगीता बेनीवाल अब पीपी चौधरी को टक्कर दे पाएगी, इस पर अब राजनीतिक बहस शुरू हो गई है। इसी के साथ साथ लोगों के गलियारे में भी, सोशल मीडिया पर भी ये बहस जारी है। अब कौन है संगीता बेनीवाल और किस तरह से देंगी पीपी चौधरी को टक्कर, आ, सब कुछ डिटेल में हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में, इसलिए बने रहेगा आखिर तक मेरे साथ। नमस्कार, मैं हूं चेतना शर्मा और आप देखना शुरू कर चुके हैं rajasthan samvad. तो कांग्रेस का टिकट लाने में संगीता बेनीवाल सफल तो हो गई। लंबे समय बाद बद्रीराम जाखड़ परिवार से बाहर जाकर कांग्रेस का टिकट किसी को हासिल हुआ है। अशोक गहलोत जी के पिछले कार्यकाल की बात करें तो उन्हें बाल आयोग अध्यक्ष के दो कार्यकाल उन्हें मिले हैं और टिकट की टक्कर में आपको बता दूं कि पूर्व मंत्री राजेंद्र चौधरी और सुनील चौधरी के अलावा डॉक्टर सोहन चौधरी भी थे। और बताया ये भी गया कि गहलोत की ओर से राजेंद्र चौधरी और संगीता बेनीवाल के ये दो नाम दिए गए थे। वैभव गहलोत को जालोर सिरोही के मैदान में उतारने के साथ ही सुनील चौधरी की संभावनाएं कमजोर हो गई थी। मजे की बात यह है कि संगीता बेनीवाल का नाम बद्रीराम जाखड़ और दिव्या मदेरणा को भी एक साथ मंजूर था। फिर दिलीप चौधरी जैसे युवा कार्यकर्ताओं को उनका साथ भी मिल गया। अब संगीता का मुकाबला दो बार के सांसद रह चुके पीपी चौधरी जी से है। और ये तो रही भूमिका पाली की सियासत की। अब इस पर लोगों में क्या चर्चाएं चल रही हैं वो मैं आपके सामने रखने वाली हूँ। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के माध्यम से मैं लेकर आती हूँ लोगों के बीच जो बहस चल रही होती है, जो क्योंकि ये लोग ही हैं जो वोट करने वाले होते हैं, ये लोग ही हैं, ये आम जनता है जो आपको जिता कर आगे राजनीति में बढ़ाती है। अब लोगों का कहना है, जब से इनका नाम अनाउंस हुआ है कि इस तरह से एक ट्विटर हैंडल से शेयर किया गया है ये थॉट कि इस तरह से हमारे पाली लोकसभा से पीपी साहब अपने ही रिकॉर्ड को तोड़कर विजयी हुए। इन्होंने यहाँ पर साफ-साफ घोषणा कर दी है और इन्होंने जो व्यंग्य किया है उसके पीछे जो छुपा है वो आप भी समझ गए होंगे कि किस तरह से संगीता बेनीवाल की हार को ये यहाँ पर दर्शा रहे हैं। और इसी को आगे बढ़ाते हुए एक और ट्विटर हैंडल से बोला गया है कि कोई मुकाबला नहीं है, आठ में से पांच विधानसभा में तो जाट नाम का तिनका भी निवास नहीं करता है। अगर कोई मजबूत निर्दलीय चुनाव लड़ता है तो थोड़ी बहुत टक्कर हो सकती थी, लेकिन ये चुनाव एक तरफा पीपी चौधरी जी जीत रहे हैं, लोगों का यही कहना है। और जिस तरह से ये चर्चा आगे बढ़ती जा रही है, लोगों का यही मानना है कि पाली, एक ट्विटर हैंडल से शेयर किया गया है, पाली rajasthan का मिनी नागपुर माना जाता है, यहाँ कांग्रेस गलती से भी नहीं जीतेगी और ये सीट पूरा पूरा बीजेपी के पास जाने वाली है। लोग इस तरह से इस पर चर्चा कर रहे हैं। कई लोगों का कहना है कि अब मुकाबला मूल ओबीसी और ओबीसी के बीच में होगा। और जिस तरह से राजेंद्र चौधरी का नाम मैंने आपको बताया कि राजेंद्र चौधरी का भी नाम चल रहा था, उसके ऊपर भी यहाँ पर चर्चाएं चल रही हैं। लोग वास्तव में कह रहे हैं कि संगीता बेनीवाल है कौन, कौन है ये जो अचानक से आ गई हैं। एक ट्विटर हैंडल से ये भी बोला जा रहा है कि बहुत लेट मिला हूँ, पहली बार नाम सुना है, कम से कम चार लाख से शुरुआत इनकी शुरू होगी हारने की। इस तरह से कयास लोगों के बीच में लगाए जा रहे हैं। एक और ट्विटर हैंडल से बोला जा रहा है कि पाली से कांग्रेस को जीत कर निकालना बहुत ही मुश्किल काम है और आ, किसी भी तरीके से लोग इस चीज को मानने को तैयार नहीं है कि संगीता बेनीवाल वहां पर पीपी चौधरी के सामने हार रही हैं। लोगों ने साफ-साफ कह दिया है कि शत प्रतिशत हार तय है इन लोगों की और जिस तरह से लोग इस पर चर्चा कर रहे हैं उससे साफ जाहिर हो रहा है कि जिस तरह से संगीता बेनीवाल का नाम सामने आया, हालांकि देखिए आप पार्टी को समय देते हैं तो जितने भी टाइम तक आप पार्टी में कार्य करते रहेंगे आपके कार्य को नोटिस किया जाता है, वो ठीक है, लेकिन रण में उतारने से पहले प्रत्याशियों के बीच में ये तो देखिए कि आप, आप किस चेहरे को आप भेज रहे हैं, क्या वो चेहरा वहां पर पहचान रखता है। लोकप्रियता वोट लेने का सबसे बड़ा और पहला माध्यम होता है, उसके बाद आपका काम भी उसी के साथ जुड़ा होना चाहिए। और लोग इस तरह से चर्चाएं कर रहे हैं वो लाजमी भी है। और कई ऐसे चौंकाने वाले नाम कांग्रेस ला रही है, जिस तरह से जयपुर शहर से सुनील शर्मा का नाम सबको चौंकाने वाला ही था, लेकिन इसके पीछे की जो राजनीति है, जो रणनीति है, वो कांग्रेस के आलाकमान बखूबी जानते हैं कि ब्राह्मण चेहरा है और ब्राह्मण सीट है और भी कई तरह के जो राजनीतिक समीकरण है वो साधने की कोशिश जरूर की गई है। लेकिन इन नए चेहरों को मौका तो दिया गया है, लेकिन ये विधानसभा चुनाव नहीं है, ये है लोकसभा चुनाव। और लोकसभा चुनाव में चेहरे से ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं आपके राष्ट्रीय मुद्दे और प्रधानमंत्री का चेहरा। अब आपके पास वो कौन सा चेहरा है ये आप डिसाइड नहीं कर पाए हैं अभी तक, भले ही, लेकिन पीपी चौधरी के सामने संगीता बेनीवाल किस तरह से इस चुनावी रण में टिक पाएगी, क्या होगा क्या नहीं होगा ये तो आने वाला वक्त बताएगा। लेकिन लोगों के बीच में जो चर्चाएं हैं और उनसे जो निकलकर निष्कर्ष सामने आ रहा है वो मैं आपके सामने रख चुकी हूं। अगर आप भी इसी विधान इसी लोकसभा क्षेत्र से आते हैं तो जरूर बताइएगा आपकी राय कि कौन इसमें से जिताऊ कैंडिडेट आपको लग रहा है। क्या बीजेपी के गढ़ में यानी कि पाली लोकसभा क्षेत्र में संगीता बेनीवाल अपना परचम फहरा पाएंगे? ये सवाल मैं आपके लिए छोड़ के जा रही हूँ, जवाब दीजिएगा कमेंट बॉक्स में। कैसा लगा वीडियो ये जरूर बताइएगा और ऐसे और वीडियोस के लिए देखना ना भूले rajasthan samvad. नमस्कार।
कोरोना सोलटेक क्वालिटी, डेडिकेशन और कस्टमर सेटिस्फेक्शन को प्रायोरिटी पर रखते हुए हर इंडस्ट्री की इलेक्ट्रिसिटी में कॉस्ट सेविंग कराने और उन्हें रिन्यूएबल एनर्जी की ताकत देने के लिए लगातार काम कर रहा है।
क्योंकि कोरोना सोलटेक में हमारा मानना है कि देश के रिसोर्सेज को सस्टेनेबल बनाने के लिए ज़रूरी है कि हम सबका उसमें बड़ा कंट्रीब्यूशन हो। इसीलिए सोलर प्रोजेक्ट्स की टाइमली डिलीवरी करते हुए एक पार्टनर की तरह आपकी इंडस्ट्री को हम अपडेट करते हैं और हमेशा आपकी सर्विस के लिए तत्पर रहते हुए सोलर एनर्जी का पूरा पोटेंशियल आपको मिले, इसी दिशा में काम करते हैं।